नमस्कार दोस्तों, यदि आप या आपका कोई परचित गाल स्टोन से पीडित है, तो अवशी ही आप लोगों ने यूट्यूब पर अनेकों वीडियो देखे होंगे कि गाल ब्लेटर प्रेस्टोन को कैसे समाप्त किया जा सकता है। मैं आज आप लोगों को अपने अनुवव की आधार पर और आयरिवेद की अनुसार किस प्रदार से डाल स्टोन की पीड़ा से मुक्ति मिल सकती है, एवं साथ ही किस प्रदार से गाल स्टोन को खत्म किया जा सकता है, समाप्त किया जा सकता है, इसके बारे में विश्टार से बताऊंगा कि गाल स्टोन के मरीजों के मन में या उनके परिचितों के मन में यह सवाल आता है कि क्या दाल स्टोन को बिना आपरेशन के भी रिमूब किया जा सकता है अगर किया जा सकता है तो कैसे किया सकता है और किन परिस्टितियों में गाल स्टोन के लिए उपरेशन करना आविशoter है किस्टितियों में हम इसमें आउशदियां लेकर आयरावेतिक दभायां लेकर उस्टोन को देड intense tri गम करते होए वह समाप्त कर सकते हैं जिस प्रकार से वाइल के इखटा होने से कंडेंस होने से स्टोन बनता है उसी के रिवर्स प्रोसेस में जाकर उस स्टोन को देरे-देरे समाप्चिनी गया जा सकता है इस वीडियो में मैं आपकी सभी सवालों के जवाब देना चाहूंगा और इसके लिए आवश्यट है कि आप इस वीडियो में अंततक बने रहें और अपने यदि कोई क्वेश्चन भी हो जो इस वीडियो में कवर नहीं हो पा रहे हैं तो उनको आप कमेंट बॉक्स में लिख कि गाल स्टून के साइज के बारे में किस साइज का गाल स्टून दवाओं के दौरा रिमूओ हो सकता है और किस साइज का गाल स्टून इसके कम्पी किशन के साथ उसका आपरेशन कराना ही एक मिकल हो बचता है अतार मैं अपने अनुगाव के अनुसार अभूम आईरियोद अश्रदियों के अनुसाद मैं आपको बताना चाहूंगा कि किस-किस साइज तक के गाल स्टोन ऑश्रदियों के दारा रिमूब किया जा सकते हैं आला कि एक लंबा प्रोसेस होता है और इसमें समय तो लगता ही है अगर गाल स्टोन का साइज 10 mm तक का है तो उसके बारे में आयर्वेदिक उश्रदियों के दारा उसको रिमूब करने के बड़े में एक वर अवश्र सोचना चाहिए दस से 20 mm तब के स्टोन जो होते हैं उनको भी आयर्वेदिक उश्रदियों दरा रिमूब किया जासता है लेकिन उसमें समय काफी अधिक लगता है अगर गाल स्टोन 20 mm से अधिक है और उसके साथ कोई कंप्लिकेशन भी है अथ्वा मॉल्टिपल स्टोन्स हैं तो वहाँ पर यह अवश्रक हो जाता है कि उस गाल रेटर की सर्जिरी कराकर उस स्टोन को निकलवा दिया जाए यह बात भी गाल स्टोन के प्रेशिंट्स को जाना जरूरी है कि जब गाल स्टोन का ओपरेशन कराया जाता है तो अधिकतर मामलों में गाल ब्लेडर को स्टोन के साथ ही निकाल दिया जाता है गाल बेडर को निकालने का मतलब है कि चुकि गाल बेडर में पित बनता है बाई बनता है और उस बाई का ताम सेटी या चर्वी युक्त भोजन को पचाने का होता है यदि गाल स्टून के साथ साथ गाल बेडर भी निकल जाएगा तो वहां पर प्रयाक्त मात्रा में भोजन क को पचाने के लिए बाई नहीं मिलेगा इससे अपचन की समस्या होगी एवम पीट खराब रहने लगेगा कई बार ऐसा होता है कि गाल स्टोन के साथ में कुछ कम्प्लिकेशन्स होते हैं वहां पर कैंसर जैसी बीमारी के उने के चांसिस भी होते हैं आता जब भी ऑप्रेशन कर रहा है तो उस सैंपन को बाई उपसी के लिए अविश्म बेजना चाहिए इससी गनफर्म हो सके कि गाल ब्लेडर के स्टोन के साथ साथ कहीं कैंसर की समस्या तो उत्पन्न नहीं हुई गाल ब्ल अबसे पहले तभी पता चलता है जब उसमें गाल ब्लेडर में कहीं बपेन हो रहा हो अत्वा जनरल रूटीम में कभी अल्टा साउंड होता है तो उसमें भी कभी-कभी विना किसी तकलीफ के भी गाल स्टोन का पता चल जाता है वो कुई तकलीफ नहीं हो रही है लेकिन हम अज़ी गभी अल्ट्रा सौन करने से भी अचाना की पता चल जाता है ऐसी इस्तिति में अगर गाल स्टोन छोटी है उसका साइज कम है तो वहाँ पर आवश्य एक बार किसी कुशल अईरवेदिक चिकिसक से परामस्त लेना चाहिए और यदि आउशदियों के द्वारा दवा के लिए अधिक अच्छा रहेगा क्योंकि अगर ऑपरेशन करा देंगे तो साथ ही काल बैडर भी अधिकतर मामलों में निकाल दिया जाता है ऐसी इस्तिति में इस्षित रूप से पचन संबंदी जो विकार होते हैं वो उत्पन होते हैं और जो चर्वी वाले पतार्थ होत यह यदि किसी रोगी को आपर अबढमन में पेन है तो अल्था संब के द्वारा यह पता लगाया जा सकता है कि वह पेन किस वजह से हो रहर सकता है कि वह गाल बैडर में पत्री होने के ताहरं हो रहा हो जब कोई रोगी तो युकि गाल स्टों से पेलित है हम जैसे आयर्मेदी चिक्रसकों के पास उसकी उप्चार के लिए आता है तब हम अल्टा साउंड के साथ साथ कुछ जाचे और भी कराते हैं एवन जब और शदी की विवस्था करते हैं तो उसमों दू महिने तक यह देखना होता है किन उन आशदियों का कितना प्रभाव मरीज के उपर हो रहा है एवन यो गाल स्टोन है उसके साइज में कितना अंतर आया है कभी-कभी गाल स्टून बहुत टाइट होता है, बहुत सक्त होता है, तो औशदी नेने के साथ साथ उसके साइज में कोई विशेश अंतर नहीं दिखाई पड़ता है, लेकिन कुछ जाचें, यो कि स्टूल की जाच है, फैटी एसिट्स की जाच है, उनके द्वारा यह पता चलता है कि रोगी की इस्टिथी पहले से बेतर हो रही है, या नहीं, आशदी निवश्टा के साथ साथ जो कुछ जाचें बताई आती है, कि हमारा दाल स्टूल कम हो रहा है या नहीं, उन ज्याचों के द्वारा यह पता चलता है कि हमारे शरीर की आशदी लेने के बाद क् क्या वो आगे चलनकर दाल स्टूल को भोल पाएगा या नहीं, पहत्रमाप्त हो पाएगा कि नहीं, इसके लिए जो जाचे हैं वो विशेश रूप से हम चार जाचे कराते हैं, यो कि इस प्रकार है, सबचे पहले हम इस्टूल की जाच कराते हैं, जिससे रोगी की संबन्दी जो समस्या है जो और अग lanes, उनका पता चलता है, इसके बाद हम लिपिड प्रूफाइजर आते हैं, लिपिड फूफाइजर पता चलता है कि उसके शरीद की क्या इस्थितिती है, लिवर फंक्शन टेस्ट से लिवर की इस्थितिती का पता चलता है, एनकूर अल कि औश्रदियों का प्रवाम हमारे शरीर पर कितना हुआ है अगर कहीं पर अल्टा साउंड में एक या दो मिलिमीटर का अंतर साइज में दिखता है तो इसका मतलब यह नहीं है कि वह स्टून कम हो गया है हो सकता है कि अल्टा साउंड करने वाले की इस्तितिक अनुशार किस क Course तो मिलिमीटर तक का और पड़ जाता है अता दौका सिबन लगतार करना पड़ता है कि इससे दीरे-दीरे जो लिए बहुत अदिक सकत होता है वो दीरे-दीरे मुलायम होता है और मुलायम होने के बाद फिर वो दीरे-दीरे गलना शुरू होता है और अंत में गलकर समाफ्त हो जाता है जब गाल स्टोन का आपरेशन करके गाल ब्लेडर को ही निदाल दिया जाता है तब जू जितने फैटी चीजे हैं जिनमें चर्मी की मात्रा अधिक होती है उनके पाचन पर बहुत अधिक असर पड़का है और वो अपरेशन की इस्तितित पन कर देते हैं इसलिए उशिश ये क कि जहां तक हो आशदियों के द्वारा ही गाल स्टोन का रिंगोवल हो जाए और आपका गाल ब्लेडर भी बचा रहे तूंकि गाल ब्लेडर में लिवर से आकर के जो बाइल जूस है वो एकत्र होता है और जिस समय बोजन करकते समय हमको चर्मी को डाइजिस्ट करने के वह आपर मिलता है और उस बोजन को पचाने में सहायता करता है जब गाल ब्लेडर रिमूव वह जाता है तो लिवर से सीधे निरंतक बाइल जूस है वो हमारे अमाशे में आता रहता है और नगातार मौपर वह बना रहता है इससे उसका कंसंटेशन पूरा नहीं हो पाता है बोजन को पचाने में हो सक्षम नहीं होता है इसी वज़े से हमारे शरीर में हमारे बोजन को पचाने की जो इस्तिती होती है वो ठीक नहीं रहती है और अपचन की समस्या उतपन हो जाती है पेट में गैस बनना पेट में किसी पकार का दर्द रहना यह भी इसके आम लक्ष बाद मुझे पाचन संबंदी परशानी तो नहीं होगी तो उसके लिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि गाल ब्रेडर रिमूवल के बाद 80% से अधिक रोगियों को पाचन संबंदी विकार उत्पन हो जाते हैं उनका पैटी असिट्स और चैल्मी वाले जितने भी परदार्थ हैं उनको पचाने में शरीद ठीक प्रदार से काम नहीं कर पाता है और उनके उनको गैस बनना अपचन की समस्या होना इस प्रतारिक अनेक परशानिया काफी लंब पर वे समय तक रहती हैं इसलिए मैं आपको यह सला दूंगा कि गाल ग्लेडर रिमूवल से पहले एक वार आयरवेदिक उश्वधियों को अधिक चिकेश सक से एक पर अवश्य परामश करें आयरवेदिक उश्वधियों को लें और अपनी समस्याता समाधान करें जब हम कि उसकी डोगी का अईरवेदिक बीदी से अईरवेदिक उश्वधियों दूरा ग्लेडर रिमूल की विवस्था करते हैं तो 30 दिन पर 45 दिन पर 60 दिन पर टेस्ट करते रहते हैं अल्टरसौंण कराते हैं इससे यह पता चले कि क्या रोगी को जो हम दवा दे रहे हैं उससे तो उसको प्रभाव हो भी रहा है कि नहीं अगर प्रभाव हो रहा है तो उस हिसाब से और श्रदियों की वेवस्था की जाती है अगर प्रभाव नहीं हो रहा है तो कुछ और स्विदियों को बदलना भी पड़ता है कभी-कभी क्या होता है रोगी कि मन में यह आथा है कि द्धाब ने जो मेडीसीन नम्पोली के दिये एक वोग छी-सात महिने खानी है लेकिर ऐसा नहीं होता है रिपोर्ट कराने का या जाच कराने का विशेश मतलब यही होता है कि रोगी पर उस दवा का कितना असर हो रहा है 45 जनके बाद 60 जनके बाद जब जाच कराते हैं तो पता चलता है कि शरीर में क्या क्या परवर्तन आएंगे उन परवर्तन के अनुसार हम औशरियों को बदलते भी हैं अता कभी भी यह ना सोचें कि एक बर दवा लिख वाली हम 6-7 मेन तक खाएंगे और हम ठीक हो जाएंगे उससे कभी कभी क्या होता है कि रोग अपनी यह बना रहता है पत्री नहीं गलपाती है और बाद में परशानी मढ़ जाती है उस परशानी ना बढ़े उसके लिए अभशक है कि सही समय पर और निश्चित अंत्राल पर चिकिस सक्से संपर्क में रहें एवम परामश करते रहें अधिक तर लोगों के मन में ये विश्वास है कि गाल इस्टोन अगर हो गया है तो उसका आपरेशन ही कराना होगा जबकि ऐसा नहीं है बहुत से मरीजों में ऐसे देखा गया है कि उनको आयरवेदिक और शद्यां देने के उपरांग उनका जो गाल इस्टोन था वो गुलकर देरे-देरे खत्म हो गया और वे बहुत ही शांती से और सुक पूर्वक अपना जीवन व्यतियत कर रहे हैं उनको कोई दोबारा बर शाने नहीं अल्टा सौंड में भी उनकी जो गाल स्टोन था वो समाप्थ हो गया उतर क्या है कि वो गाल स्टोन और शद्यों के फ्रवाप से धीरे-धीरे गलने लगता है उच्ण बनने लगता है चून ओकर सलज की रोप में गाल स्टोन गाल प्रेश्ट में नीचे बैढ जाता है अब समस्या क्या आती है कि वो निकले कैसे उसको निकलने के लिए कुछ हम गया हूं कुछ आसन बताते हैं जिससे कि और यू गाल ब्लेडर है उसका मूँ जो उपर की तरफ है वो अगर आसन करने में नीचे की तरफ हो जाए और गाल ब्लेडर पर प्रेशर पड़े तो गाल ब्लेडर से बाइल जिऊस निकलके बहार आएंगे और उनके साथ में वो सिलज या चून बना हुआ या पाउडर बना हुआ जो गाल स्टोन है वो भी निकल करके बहार आजाएगा ज़रूरी है कि गाल स्टोन के टीटवेंट के साथ साथ बताई गई आसन बताई यो प्रामायाम भी आवश्च्र करें इससे आपके गाल स्टोन को बाहर निकालने में मदद मिलती है अशा है कि मेरे द्वारा जो इस सब जानगारी दी गई है ये आपको आपके ज्ञानवर्धन के लिए अच्छी रही होंगी आपको इन से संपूँ रूप से ये पता चल गया होगा कि गाल स्टोन के साथ हमको किस पतार्च गिस्ता लेनी चाहिए मैंने बहुत से पिशेंट से संग देखा है मेरे पास कुछ रिपोर्ट्स भी हैं कि उन में गाल स्टोन बाद में सिरज के रूप में नीचे बैठ गया और जब उनको आसन के द्वारा कुछ व्यायाम के द्वारा कराय गया तो वो बाई रिजूश के साथ मिलकर गाल बेड कश ठंको गाल बेडर में स्टोन होने से होता है वो भी दिले दिले समापत हो जाता है आशायक यह जानकरी आपको उचित लगी होगी अपर ऐसा है तो इस वीडियो को लाइक करें उसका कमेंट करें सब्सक्राइब करें और अपने अन्य मित्रों को शेयर अवश करें इससे कोई भी अगर गाल इस्टोन का पेशेंट है वो इससे लाब उठा सकते है यदि आप में से कोई गाल इस्टोन से पेड़ित है तो हमारे कापी फिट के इस प्लेटफर्म पर आकर कंसलेशन कर सकता है यह इसमें नीचे मोबाइल नमर दिये रहे हैं उनका संपर कर सकता है हम अपने इस प्रकार के यह गाल इस्टोन से हैं उनसे मुक्ति मिल सकते हैं मुक्ति प्राप्त कर सकता है धन्यवाद